इस में से सबसे पहला विकल्ग है विनेगर, जोकि सभी गणरों में असानी से उप्लद होता है। विनेगर एक disinfectant की तरह अपने acidic nature की कारण काम करता है क्योंकि वो acidic होता है इसलिए वो household bacteria और viruses को मारने में help करता है तो इसे एक disinfectant की तरह उपयोग में लाया जा सकता है विनेगर को disinfectant की तरह उपयोग करते समय इस बात का लिहां लगते हूं कि हम केवल white vinegar या synthetic vinegar कुछ में इसको बिना dilution के भी use किया जा सकता है लेकिन बहतर रहेगा कि आप इसको one-to-one के dilution में use करें इसका मतलब हुआ एक भाग vinegar और एक भाग पाली ऐसी स्तिती में जो इसमें acid होता है जिसको acidic acid कहते हैं उसकी strength 5 से 7 प्रथिश्वत होती है उसको पहले अच्छे से साफ कर दें साबून से जिस पे कोई भी की कोई भी गंदगी उस पे लगी न रहे और उसके बाद में उस पे vinegar का spray करें spray के बाद में कम से कम 5 से कम 10 से 15 मिनट का समय contact के लिए दें जिससे कि vinegar अपना काम कर सके और बाद में उस surface को दो दें surfaces होती है जो जिस पर रंग होता है जो रंगीन होती है या बहुत delicate होती है तो उस acid से उस पर नुक्सान हो सकता है तो इस पाथ का ध्यान रखें दूसरा है कि सभी परिस्तितियों में vinegar effective नहीं होता है अगर बैक्टीरिया और फंजाई और उस तरह के infections का खत्रा है तो बहतर है कि जो commercially available disinfectants है उनका उप्योग किया जाए जाए